जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। Unique study with Ajay YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो हम थॉट पढ़ रहे थे फिलहाल, और थॉट में हम मात्रात्मक क्रांति पढ़ रहे थे, और जो क्वांटिटेटिव रिवोल्यूशन है मात्रात्मक क्रांति के बारे में मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताई थी कि भूगोल में तकनीकी और सांख्यिकी विधियों का जो हम उपयोग करते हैं वो क्या है, एक मात्रात्मक क्रांति है, वो क्वांटिटेटिव रिवोल्यूशन है। भूगोल में सांख्यिकी विधियों का प्रयोग 1960 के दशक में प्रारंभ हुआ था और मात्रात्मक क्रांति शब्द का सबसे पहले प्रयोग बर्टन महोदय के द्वारा किया गया था। बर्टन महोदय के द्वारा एक किताब लिखी गई थी जिसका नाम था the quantitative revolution and theoretical geography. तो the quantitative revolution and theoretical geography किताब किसकी है? बर्टन महोदय की है। और इस पुस्तक में बर्टन महोदय ने मात्रात्मक क्रांति का प्रतिपादन किया था। इसके बाद में ये कुछ बीच में थ्योरी थी डेट वाइज, तो इन्हें हमें याद करना है, जो मैंने आपको पिछली वाली क्लास में बहुत अच्छे से बता दिया था। अब हम शुरू करते हैं मात्रात्मक क्रांति को बिल्कुल स्टार्टिंग से। मात्रात्मक क्रांति का वास्तविक विकास ब्रिटेन में हुआ था। बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है ये, बहुत महत्वपूर्ण लाइन है ये भी कि मात्रात्मक क्रांति का वास्तविक रूप से विकास कहाँ पर हुआ था? ब्रिटेन में हुआ था। पीटर हैगेट व चोले के द्वारा आर्थिक भूदृश्यों को समझाने के लिए भूगोल में कई मॉडल तैयार किए गए थे। ठीक है, तो आपको केवल इतना याद करना है कि मॉडल्स इन ज्योग्राफी किसकी पुस्तक का नाम है? पीटर हैगेट व चोले की पुस्तक का नाम है, जो मैंने पिछली से पिछली क्लास में आपको समझा दिया था। मैंने पीटर हैगेट को भी अलग से समझाया था, चोले को भी अलग से समझाया था। The frontiers of geographical teaching किताब किसकी है, ये आप कमेंट सेशन में कमेंट करके बताओ, the frontiers of geographical teaching. और मैंने एक ट्रिक बताई थी कि जिन किताबों के लास्ट में मॉडल्स इन ज्योग्राफी शब्द जुड़ा हुआ है वो किताबें किसकी हैं? पीटर हैगेट और चोरले की हैं। ये मैंने बहुत अच्छे से बता दिया था आपको ये सारी बातें। मॉडल यथार्थ का सरल व आदर्श में व्यक्तिकरण है जो विशेषताओं को उजागर करता है। उसके बाद में हम यहाँ बात करते हैं डेविड हार्वे मात्रात्मक क्रांति का सबसे बड़ा समर्थक था। ये आपको पता होना चाहिए कि जो डेविड हार्वे था वो मात्रात्मक क्रांति का सबसे बड़ा समर्थक था, लेकिन 1970 के दशक में इसके विरोधी हो गया था। तो आपको केवल इतना याद रखना है कि जो डेविड हार्वे था वो मात्रात्मक क्रांति का सबसे बड़ा समर्थक था, लेकिन बाद में ये इसके खिलाफ हो गया था। तो एक जैसे मैंने बोमेन के बारे में पढ़ाया था, बोमेन का भी ये सीन था कि जो ईसा बोमेन था वो पहले निश्चयवाद का समर्थक था, बाद में संभववाद का हो गया था। बिल्कुल ठीक इसी तरीके से डेविड हार्वे मात्रात्मकवाद का समर्थक भी था और इसका विरोधी भी हो गया था। डेविड हार्वे ने मात्रात्मक क्रांति की डेफिनेशन दी थी कि मात्रात्मक क्रांति का कार्य पूरा हो चुका है, वह न्यूनतम लाभ की सीमा पर जा पहुँची है। तो ये लाइन आपको, ये स्टेटमेंट है ना, ये पूछ लेता है वो कि ये स्टेटमेंट किसका है, तो आपको पता होना चाहिए डेविड हार्वे का है।
डडले स्टाम्प इसका सबसे बड़ा आलोचक था, वह इसे क्रांति तही भूगोल बल्कि गृह युद्ध कहता था। ठीक है, तो अब आपको पता होना चाहिए मात्रात्मक क्रांति का सबसे बड़ा आलोचक कौन था? डडले स्टाम्प था। डडले स्टाम्प कहाँ का था? ब्रिटेन का था। और ध्यान रखना, डडले स्टाम्प ने मात्रात्मक क्रांति को गृह युद्ध की संज्ञा दी थी। तो यहां से भी क्वेश्चन बनता है कि कौन सा विद्वान था जिसने मात्रात्मक क्रांति को मात्रात्मक क्रांति न मानकर एक गृह युद्ध माना था, तो वो थे डडले स्टाम्प। डडले स्टाम्प के अनुसार कंप्यूटर इसके श्रवण बछड़े हैं। डडले स्टाम्प ने कहा था कि जो कंप्यूटर है वो मात्रात्मक क्रांति का श्रवण बछड़ा है। मिंचुल के अनुसार मात्रात्मक विधियों के समर्थक दृश्य जगत के कंटक हैं, क्योंकि उनके मॉडल की आकृति विहीन धरातल समतल सतह के लिए फिट नहीं है। तो आप इसको चाहे मत याद करो, ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन नहीं है ये, ठीक है। लेकिन इससे पहले मैंने जो डडले स्टाम्प के बारे में बताया था वो आपको याद होना चाहिए। उसके बाद में हम बात करते हैं क्षेत्रीय विभेदीकरण व अपवादवाद के बारे में। तो क्षेत्रीय विभेदीकरण और अपवादवाद ये भी आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। धरातल पर घटनाओं का विभेदीकरण का विशिष्टीकरण अध्ययन हॉडसन ने प्रारंभ किया था। तो आपको सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए मेरे प्यारे साथियों कि धरातल पर जो अलग अलग प्रकार की जो घटनाएं हैं, धरातल पर जो विभेदीकरण हुआ था, धरातल पर जो विशिष्टीकरण हुआ था, उसका शुरुआत किसने किया था? तो धरातल पर विभेदीकरण या विशिष्टीकरण की शुरुआत हॉडसन महोदय ने की थी। और हॉडसन महोदय ने एक किताब छापी थी, उस किताब का नाम था नेचर ऑफ ज्योग्राफी। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि धरातल पर विभेदीकरण की शुरुआत, धरातल पर विशिष्टीकरण की शुरुआत किसने की थी? हॉडसन महोदय ने की थी। हॉडसन के द्वारा एक किताब लिखी गई थी nature of geography. Perspective nature of geography भी हॉडसन की है, नेचर ऑफ ज्योग्राफी भी हॉडसन की है। अब आप बताओ कि नेचर ऑफ ज्योग्राफी किताब हॉडसन महोदय के द्वारा कब लिखी गई थी और पेरेस्पेक्टिव नेचर ऑफ ज्योग्राफी किताब हॉडसन महोदय के द्वारा कब लिखी गई थी, ये बात आपको यहाँ पर बतानी है। बिल्कुल इजी है, मैंने बहुत अच्छे से याद करने के लिए कहा था आपको इस चीज़ को। हॉडसन ने बताया कि एक क्षेत्र में प्राप्त होडसन महोदय ने बताया था जो क्षेत्रीय विभेदीकरण है, क्षेत्रीय विभेदीकरण के संबंध में होडसन महोदय ने बताया था किसी किसी एक विशेष क्षेत्र के अंदर जो विशेषताएं पाई जाती हैं, किसी भी क्षेत्र के अंदर जो विशेषताएं पाई जाती हैं वो उस क्षेत्र को एक अलग, एक भिन्न व्यक्तित्व प्रदान करती हैं और यही क्षेत्रीय विभेदीकरण है। होडसन महोदय ने क्षेत्रीय विभेदीकरण की डेफिनेशन दी थी कि किसी भी क्षेत्र के अंदर जो कुछ विशेष पाया जाता है जो उस क्षेत्र को अन्य बाकी के समस्त क्षेत्र से अलग करता है उसे क्या कहते हैं? उसे हम मेरे प्यारे साथियों क्षेत्रीय विभेदीकरण कहते हैं। इसी से क्षेत्रीय विभेदीकरण की संकल्पना का विकास हुआ और यही क्षेत्रवर्णी भूगोल है, कोरोलॉजिकल साइंस है। ठीक है, अब ये आपको पता होना चाहिए कोरोलॉजी साइंस होडसन से संबंधित है, ये भी ध्यान रखना। कोरोलॉजिकल साइंस है ना, वो अलग-अलग विद्वानों के साथ जुड़ी हुई है। तो मैंने इससे पहले कौन-कौन से विद्वानों के साथ कोरोलॉजी साइंस को जोड़ा है ये आप कमेंट सेशन में कमेंट करके एक बार जरूर बताना। इस तरह होडसन ने सर्वप्रथम क्षेत्रीय विभेदीकरण की संकल्पना का प्रतिपादन किया था। तो यहां से क्वेश्चन बनेगा कि क्षेत्रीय विभिन्नता की संकल्पना का सबसे पहले प्रतिपादन किसने किया था? होडसन महोदय ने किया था। होडसन महोदय ने सबसे पहले क्षेत्रीय विभिन्नता की संकल्पना का प्रतिपादन किया था। अब यह है जो अपवादवाद के समर्थक हैं, स्ट्रेबो है, कांट है, रिचटोफेन है। सबसे पहले एक एक करके पढ़ते हैं हम। देखो सैफर महोदय अपवादवाद के समर्थक हैं, ठीक है ना। क्वेश्चन आ जाता है कि अपवादवाद के समर्थक कौन थे, तो सैफर महोदय। सैफर महोदय अपवादवाद के समर्थक हैं। कोरोलॉजी शब्द का प्रयोग स्ट्रोबो ने किया था। भूगोल को घटित प्रादेशिक विज्ञान या कोरोलॉजिकल साइंस किसने माना? कांट मान, कांट ने माना था। भूगोल क्षेत्रवर्णी विज्ञान है, रिचटोफेन ने कहा था। क्षेत्रीय विभेदीकरण शब्द का प्रयोग हेटनर ने किया था। क्षेत्रीय विभिन्नता शब्द का प्रयोग कोलसावर ने किया था। और क्षेत्रीय विभेदीकरण की संकल्पना होडसन ने दी थी। ये कंफ्यूज करने वाले फैक्टर है जिनको हमने एक जगह शामिल कर लिया है। दोबारा से बताता हूं मैं। देखो अपवादवाद जुड़ा सैफर महोदय से, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए कि जो अपवादवाद है वो सैफर महोदय के साथ जुड़ा हुआ है। अपवादवाद के जनक समर्थक सैफर महोदय हैं। कोरोलॉजी शब्द का प्रयोग क्षेत्रवर्णी शब्द स्ट्रेबो ने दिया था। भूगोल को घटित प्रादेशिक विज्ञान या कोरोलॉजी साइंस कांट ने माना है। भूगोल क्षेत्रवर्णी विज्ञान है रिचतोफेन ने कहा था। क्षेत्रीय विभेदीकरण शब्द का प्रयोग हेटनर ने किया था। क्षेत्रीय विभिन्नता शब्द का प्रयोग कोलसावर ने 1925 में किया था।
क्षेत्रीय विभेदीकरण की संकल्पना होटसोन ने दी थी। अब यहाँ पर हम थोड़ा अपवादवाद के बारे में पढ़ लेते हैं। अपवादवाद का भूगोल, इसका विकास अमेरिका में सेफर के द्वारा किया गया था। जो अपवादवाद का शुरुआत है वो कहाँ से हुई थी? अमेरिका से हुई थी और वो सेफर महोदय के द्वारा इसकी शुरुआत हुई थी। Explanationism in geography, explanationism in geography ये पुस्तक किसकी है? सेफर महोदय की है। और इसी पुस्तक के अंदर सेफर महोदय ने अपवादवाद की शुरुआत की थी। तो ये किताब ध्यान रखना मेरे प्यारे साथियों, ये सेफर महोदय की है। उसके बाद में हम स्थानिक विश्लेषण जो स्टैटिकल एनालिसिस है उसके बारे में पढ़ते हैं। स्टैटिकल एनालिसिस या जो स्थानिक विश्लेषण है ये क्या है? भूगोल में स्थान निर्धारण के विश्लेषण में मात्रात्मक क्रांति के द्वारा निष्कर्ष निकाले जाते हैं, जिनको स्थानिक विश्लेषण कहा जाता है। कि भूगोल में स्थान निर्धारण के विश्लेषण में मात्रात्मक क्रांति के द्वारा बहुत सारे अलग-अलग तरीके के निष्कर्ष निकाले जाते हैं, जिनको स्थानिक विश्लेषण कहा जाता है। प्रो अनवीन के अनुसार स्थानिक विश्लेषण स्थान मार्गों व दूरियों के अध्ययन से संबंधित है। ठीक है ना। तो सबसे पहले ध्यान रखना मेरे प्यारे साथियों, जो स्थानिक विश्लेषण है वो किससे संबंधित है? प्रो अनविन महोदय से संबंधित है। प्रो अनविन महोदय ने स्थानिक विश्लेषण का समर्थन किया था। स्थानिक विश्लेषण स्थान मार्गों व दूरियों के अध्ययन से संबंधित है। जो स्थानिक विश्लेषण है वो स्थान मार्गों और दूरियों के अध्ययन से संबंधित है, ये प्रो अनविन महोदय ने कहा था। इनमें स्थान विशेष की आर्थिक क्रियाओं को विश्लेषित किया जाता है। ठीक है ना। जो स्थान विश्लेषण है इसमें स्थान विशेष की जो आर्थिक क्रियाएँ हैं उनको अच्छे से विश्लेषित किया जाता है। अवस्थिति विश्लेषण, इसमें किसी स्थान विशेष की दृश्य घटनाओं का विश्लेषण किया जाता है। जो अवस्थिति विश्लेषण है जिसको हम लोकेशन एनालिसिस कहते हैं, तो लोकेशन एनालिसिस या अवस्थिति विश्लेषण में हम किसी स्थान विशेष की दृश्य घटनाओं का विश्लेषण करते हैं। विलियम बुंगे ने अपनी पुस्तक थिएटिकल ज्योग्राफी में कहा कि भूगोल स्थान निर्धारण का विज्ञान है। तो थिएटिकल ज्योग्राफी किताब किसकी है प्यारे साथियों? विलियम बुंगी की है। विलियम बुंगी ने अपनी किताब थिएटिकल ज्योग्राफी में भूगोल स्थान निर्धारण विज्ञान बताया था। तो ये ध्यान रखना मेरे प्यारे साथियों, दो बातें यहाँ पर कि थिएटिकल ज्योग्राफी किताब विलियम बुंगी की है, भूगोल स्थान निर्धारण का विज्ञान है, ये किसने कहा था? विलियम बुंगे ने कहा था। Locational analysis in human geography Peter Haggett की किताब का नाम है। Locational analysis in human geography Peter Haggett की किताब का नाम है, ये भी आपको पता होना चाहिए।
कहाँ गया? इमैनुअल कांट ने भूगोल को कोरोलॉजी विज्ञान कहा था। ठीक है, यहाँ पर जो मेन मेन चीज़ें हैं वो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, बहुत सारी चीज़ें हम नहीं पढ़ेंगे, जो हमारे काम की है केवल हमें वो वो पढ़ना है। ठीक है, तो कोरोलॉजी विज्ञान, भूगोल को कोरोलॉजी विज्ञान किसने कहा था? इमैनुअल कांट ने कहा था। ये आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। स्ट्रेबो ने सर्वप्रथम भूगोल के लिए क्षेत्रवर्णी शब्द का प्रयोग किया था। तो भूगोल के लिए सबसे पहले क्षेत्रवर्णी शब्द का प्रयोग किसने किया था? स्ट्रेबो ने किया था। तो भूगोल के लिए क्षेत्रवर्णी शब्द का प्रयोग सबसे पहले स्ट्रेबो ने किया था। इन्होंने बताया कि भूगोल पृथ्वी के भागों का वर्णन का प्रयास करने वाला पहला भूगोलवेत्ता था ये। ठीक है ना। तो अब देखो यहाँ पर दो बातें याद करनी है आपको। क्षेत्रवर्णी शब्द का सबसे पहले प्रयोग स्ट्रेबो ने किया था। पृथ्वी के भागों का वर्णन करने वाला पहला भूगोलवेत्ता कौन था? पृथ्वी के अलग अलग भागों का वर्णन करने वाला पहला भूगोलवेत्ता कौन था? स्ट्रेबो महोदय था। तो स्ट्रेबो के बारे में दो बातें याद करनी। पहली, क्षेत्रवर्णी शब्द का प्रयोग स्ट्रेबो ने किया। पृथ्वी के विभिन्न भागों का वर्णन करने का प्रयास स्ट्रेबो ने किया। इमैनुअल कांट ने भूगोल को कोरोलॉजिक साइंस कहा था। ये फिर से आ गया है यहाँ पर, तो इसको ध्यान रखना कि इमैनुअल कांट ने भूगोल को कोरोलॉजी विज्ञान कहा था। ये आज हो क्या रहा है भाई बार बार।
वैसे छोड़ दो तो नहीं टूटेगा ये। वैसे छोड़ दो उसको नहीं टूटेगा। काम तो सुबह क्या तो मैं तो
रिचथोपेन ने भूगोल को क्षेत्रवर्णी विज्ञान घोषित करने वाला प्रथम जर्मन विद्वान था। अब यहाँ पर यह बहुत महत्वपूर्ण बात है कि भूगोल को क्षेत्रवर्णी विज्ञान घोषित करने वाला पहला विद्वान कौन था? रिचथोफेन था। रिचथोफेन ने मेजर वर्क ऑन चाइना, ध्यान रखना मेजर वर्क ऑन चाइना, यदि क्वेश्चन आ जाए कि मेजर वर्क ऑन चाइना किससे संबंधित है तो वो रिचथोपेन से संबंधित है। रिचथोपेन ने चाइना के ऊपर बहुत बड़ा काम किया था। ध्यान रखना रिचथोपेन का जो अध्ययन क्षेत्र था वो चाइना का लोएस क्षेत्र था। लोएस क्षेत्र लाल मिट्टी के लिए प्रसिद्ध है। रिचथोपेन एक जर्मन विद्वान था।
हेटनर ने क्षेत्रीय विभिन्नता पर बल दिया था। हेटनर महोदय हेटनर महोदय ने क्षेत्रीय विभिन्नता पर बल दिया। अमेरिका में रिचर्ड हॉडसन ने भूगोल की प्रादेशिक विज्ञान के रूप में व्याख्या की थी। तो जो हॉडसन महोदय थे, इन्होंने भूगोल की प्रादेशिक विज्ञान के रूप में व्याख्या की थी। हॉडसन महोदय अमेरिका के थे। तो यहाँ पर कौन कौन सी बातें याद करनी है? क्षेत्रवर्णी विज्ञान, भूगोल को क्षेत्रवर्णी विज्ञान घोषित करने वाला प्रथम जर्मन विद्वान कौन था? रिचटोफेन था। हेटनर ने क्षेत्रीय विभिन्नता पर बल दिया था। हॉडसन महोदय कहाँ के थे? अमेरिका के थे। भूगोल की प्रादेशिक विज्ञान के रूप में इन्होंने व्याख्या की थी। अब हम थोड़ा आगे बात करते हैं। हॉडसन महोदय ने एक डेफिनेशन दी थी कि दुनिया में क्या घटित हो रहा है, भूगोल इसका अध्ययन करता है। पूरी दुनिया में क्या घटित हो रहा है, भूगोल इसी का अध्ययन करता है। यह बात किसने बोली थी? हॉडसन महोदय ने बोली थी। फ्रांस में ब्लास ने प्रादेशिक भूगोल का विकास किया और पेज की संकल्पना दी थी। पेज की संकल्पना और कंपोज की संकल्पना दोनों याद रखना। पेज ब्लास महोदय से संबंधित है, कंपोज हिटलसी महोदय से संबंधित है। कंपोज शब्द और पेज शब्द दोनों का प्रयोग लघु प्रदेशों के लिए किया गया था। अब केवल आपको यह बताना है, मैंने बता दिया पेज शब्द का प्रयोग फ्रांस के लघु क्षेत्र के लिए ब्लास महोदय ने किया था। कंपोज शब्द का प्रयोग हिटलसी महोदय के द्वारा लघु क्षेत्र के लिए किया गया था। अब यह बताओ कि कंपोज शब्द का प्रयोग कहाँ के अध्ययन क्षेत्र पर आधारित है। भूगोल वितरण का विज्ञान है। वोरेनियस और कांट ने सबसे पहले भूगोल का संबंध वितरण के विज्ञान के रूप में बताया था। तो भूगोल वितरण का विज्ञान है, इसका समर्थन कौन-कौन करते थे? वोरेनियस और कांट महोदय करते थे। मॉर्स ने कहा था कि भूगोल वस्तुएँ कहाँ कहाँ है का अध्ययन करता है। जो मॉर्स महोदय है, मॉर्स महोदय ने कहा था, मॉर्स महोदय ने एक स्टेटमेंट दिया कि भूगोल वस्तुएँ कहाँ कहाँ पर है इसका अध्ययन करता है। भूगोल वस्तुएँ कहाँ कहाँ पर है इसका अध्ययन करता है। ये किसने कहा था? मोर्स महोदय ने कहा था। हेटनर के अनुसार इतिहास कब का तथा भूगोल कहाँ का अध्ययन करता है। हेटनर ने महोदय ने कहा था कि इतिहास कब का और भूगोल कहाँ का अध्ययन करता है। इतिहास के अंदर हम जानते हैं कब वो घटना कब घटित हुई थी, और भूगोल में हम बात करते हैं कि वो घटना कहाँ घटित हुई थी। तो इतिहास कब का और भूगोल कहाँ का अध्ययन करता है, ये हेटनर ने कहा था। अब हम बात करते हैं मानव और पर्यावरण के बीच में जो अंतर संबंध है उनके बारे में, कि मानव और पर्यावरण के बीच में किस तरीके का संबंध है, ये अब हम यहाँ पर क्लियर करने वाले हैं।
मानव और पर्यावरण के अंतर संबंध की विचारधाराएँ, मानव और पर्यावरण के बीच में जो संबंध है उसकी अलग-अलग विचारधाराएँ हैं, जिसमें सबसे पहले आता है नियतिवाद, जिसको हम डिटर्मिनिज्म कहते हैं इंग्लिश में। जर्मन में इसका विकास हुआ था। इसको विकसित करने का श्रेय रेटजेल महोदय को दिया जाता है। यह विचारधारा मानव और प्रकृति के बीच में जो संबंध है उसकी व्याख्या करती है। प्रकृति को सर्वशक्ति मानकर समस्त मानवीय क्रियाओं का नियंत्रक मानती है। ये बात ध्यान रखना, बहुत ही लॉजिकल बात है यहाँ पर ये कि जो नियतिवाद है, जो डिटर्मिनिज्म है, इसकी शुरुआत किसने की थी? रेटजेल महोदय ने की थी। रेटजेल, ठीक है, रेटजेल महोदय कहाँ के थे ये भी आप कमेंट सेशन में कमेंट करके बता दो। नियतिवाद का विकास किस देश से हुआ था? जर्मनी से हुआ था। इसको विकसित रेटजेल महोदय ने किया था। अब नियतिवादी क्या कहता है? नियतिवादी, इसको आप निश्चयवादी भी कह सकते हो। नियतिवादी कह दो चाहे निश्चयवादी कह दो, बात एक ही है। डिटर्मिनिज्म कह दो, बात एक ही है। नियतिवादी, निश्चयवादी और डिटर्मिनिज्म, इन लोगों का कहना क्या था कि भाई जो प्रकृति है ना वो शक्तिशाली है और मानव क्या है, कमजोर है। प्रकृति जैसे चाहे वैसे कर सकती है, लेकिन मानव जैसे चाहे वैसे नहीं कर सकता। तो नियतिवादी थे जो क्या करते थे, नियतिवादियों का मानना था कि प्रकृति तो बहुत ज्यादा शक्तिशाली है, लेकिन मानव क्या है, कम शक्तिशाली है। प्रकृति है जो मानव के ऊपर राज करती है। तो आपको नियतिवाद के जितने भी समर्थक थे उनके विचारों में आपको यह झलक जरूर देखने को मिलेगी कि नियतिवादी सदा प्रकृति को सर्वशक्तिशाली मानते थे। अब ये इसके कुछ समर्थक हैं, जैसे हिप्पाकर्स है, हंटिंगटन है, हिकन है, अरस्तु है, स्ट्रेबो है, डेविस है, लापले है, रेटजेल है, सैम्पुल है, वोरेनियस है, रिटर है, हम्बोल्ट है और कांट है। और इन सभी शब्दों को आपको याद रखना है प्यारे साथियों कि नियतिवाद के समर्थक कौन-कौन हैं, ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि निम्नलिखित में से कौन से भूगोलवेत्ता नियतिवाद के समर्थक थे। तो कौन-कौन? Hipparchus, Kant, Huntington, Hicken, Humboldt, अरस्तु, Ritter, Lepley, Davis, Ratzel, Sempill, Strabo और वोरेनियस, ये सारे के सारे नियतिवाद या निश्चयवाद के समर्थक थे। रेटजेल एक जर्मन ज्योग्राफर था, एंथ्रोपोलॉजिस्ट था। जर्मन में नियतिवाद का प्रतिपादन किया था। इन्होंने प्रकृति को सर्वशक्तिशाली मानकर इसकी व्याख्या की थी। मानव को उसी पर्यावरण में रहता रहना है तो उसके साथ तालमेल बिठाकर रहना पड़ेगा, जैसे पेड़ पौधे और जीव जंतु रहते हैं। ये रेटजेल महोदय ने कहा था भाई साहब। तो रेटजेल महोदय का पहला स्टेटमेंट तो क्या है कि मानव को उसी पर्यावरण में रहना है तो उसको प्रकृति के साथ, उस पर्यावरण के साथ तालमेल बैठा कर रहना होगा, जिस तरीके से पेड़ पौधे और जीव जंतु रहते हैं। समान परिस्थितियाँ समान जीवन पद्धति की ओर ले जाती हैं। ये भी रेटजेल महोदय ने कहा था कि समान परिस्थितियाँ समान जीवन पद्धति की ओर ले जाती हैं, और इसका एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल है भूमध्य सागरीय जलवायु प्रदेश। तो रेटजेल महोदय की निश्चयवाद के संबंध में ये दो स्टेटमेंट थे, दोनों के दोनों आपको पता होने चाहिए। अब हम रिटर के बारे में पढ़ते हैं कि रिटर महोदय ने निश्चयवाद को लेकर क्या-क्या कहा था। पहला, रिटर क्या थे? वातावरण नियतिवादी थे। पृथ्वी का निर्माण मनुष्य के लिए हुआ है और हमें पृथ्वी के नियमों के बारे में स्वयं पृथ्वी से पूछना चाहिए। बहुत महत्वपूर्ण स्टेटमेंट है, बहुत सारी बार क्वेश्चन बनता है यहाँ से। मानव के विकास मार्ग का निर्धारण करने में प्राकृतिक पर्यावरण सक्षम है। ठीक है, तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट आपको पता होने चाहिए। दोनों के दोनों स्टेटमेंट रिटर महोदय के थे। पहला स्टेटमेंट क्या था कि पृथ्वी का निर्माण मनुष्य के लिए हुआ है, हमें पृथ्वी के नियमों के बारे में खुद स्वयं पृथ्वी से पूछना चाहिए। मानव के विकास मार्ग का निर्धारण करने में प्राकृतिक पर्यावरण सक्षम है। तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट किसके हैं मेरे प्यारे साथियों? रिटर महोदय के हैं। ये आपको बहुत अच्छे से पता होने चाहिए। उसके बाद हम सैंपल के बारे में बात करते हैं। सैंपल किसके शिष्य थे? रेटजेल के शिष्य थे ये। ठीक है, ध्यान रखना, शिष्या थी ये, शिष्य नहीं शिष्या। अब तक मैं ये थोड़ा सा बोलने में मिस, मिस्टेक कर रहा था। सैंपल एक लेडीज थी, आपको ये ध्यान रखना है बस। अमेरिका में पर्यावरण नियतिवाद को विकसित किया था इन्होंने। कट्टर पर्यावरण नियतिवादी भूगोलवेत्ता थी ये, ठीक है ना, ध्यान रखना। जो सैंपल महोदय थी वो कट्टर पर्यावरण नियतिवादी थी और अमेरिका में पर्यावरण नियतिवाद को इन्होंने विकसित किया था। मानव धरातल की उपज है, सैंपल ने कहा था। बहुत महत्वपूर्ण स्टेटमेंट है, रट लेना प्यारे साथियों, यहां से क्वेश्चन बनेगा ही कि मानव धरातल की उपज है, किसने कहा था? सैंपल ने कहा था। अब हम बात करते हैं हंटिंगटन के बारे में। हंटिंगटन जलवायु नियतिवादी थे। भौतिक वातावरण के जलवायु तत्वों को अधिक महत्व दिया। इसने मानवीय सभ्यता के विकास व उन्नति में जलवायु तत्वों की व्याख्या प्रमुख नियंत्रक कारक मानकर की और कहा कि सभ्यताओं का विकास अनुकूल जलवायु में हुआ है। तो आप बहुत सारा भूल जाओगे, केवल इतना स्टेटमेंट याद कर लो कि सभ्यताओं का विकास अनुकूल जलवायु में हुआ है। ये बात किसने बोली थी? हंटिंगटन ने बोली थी। और हंटिंगटन क्या थे? एक जलवायु नियतिवादी थे। सैंपल क्या थी? एक पर्यावरण नियतिवादी थी। ये दोनों शब्दों को ध्यान रखना, सैंपल पर्यावरण नियतिवादी है, हंटिंगटन जलवायु नियतिवादी है। सभ्यताओं का विकास अनुकूल जलवायु में हुआ है, हंटिंगटन ने कहा था।
Principle of human geography, Huntington की किताब का नाम है प्रिंसिपल ऑफ ह्यूमन ज्योग्राफी। विश्व की अधिकांश जनसंख्या शीतोष्ण जलवायु प्रदेशों में रहती है, ये बात भी इन्होंने ही बोली थी, ठीक है, कि विश्व की अधिकांश जलवायु शीतोष्ण जलवायु में निवास करती है, ये हंटिंगटन ने कहा था। ये बहुत महत्वपूर्ण स्टेटमेंट है, ठीक है, कि विश्व की अधिकांश जलवायु शीतोष्ण जलवायु में निवास करती है। ठीक है, अब हम बात करते हैं संभववाद के बारे में। संभववाद को, नवनिश्चयवाद को मैं जस्ट अगली दूसरी क्लास में पढ़-, पढ़ाने वाला हूं आपको, और अगली क्लास में मैं इन सभी को कंप्लीट कर दूंगा।